Hey guys, welcome to our fresh video. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि improvement exam की marksheet में क्या-क्या वेरिएशंस होते हैं। अगर आप improvement exam देने वाले हैं तो आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगेगी। आपको मैं बता दूंगा कि improvement exam में क्या-क्या, अ, मतलब जो marksheet होती है उसमें क्या-क्या मेन वेरिएशंस होते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास दो marksheet है, इनको मैं भी आपके सामने कंपेयर करने वाला हूँ। तो और मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपकी जो marksheet है कब तक आपके घर पे पहुँच जाती है इम्प्रूवमेंट की, और उसकी जो आपकी डेट्स है वो भी कैसे आपको अपनी marksheet मिलती है, आप कैसे अपनी marksheet को ले सकते हैं cbse से, वो मैं इस वीडियो के माध्यम से कवर करूँगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो फ्रेंड्स, लाइक एम रखते हैं 200 लाइक्स का, ज-, आप पक्का कर देंगे, मेरे को पता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली जो बात होती है वो आपको ध्यान देनी ये है कि जो इम्प्रूवमेंट की marksheet होती है उसमें जो आपका, अ, जो स्कूल कोड है वो आपका 999 लिखा हुआ रहता है, जो कि आपका चेंज हो जाता है, ठीक है। और सेकंड जो आपका स्कूल नेम है उसकी जगह आपका as a private candidate mention हो जाता है, ठीक है। और फ्रेंड्स, आपको एज अ जैसे प्राइवेट कैंडिडेट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको फ्रेश रोल नंबर इशू किया जाएगा जो कि उस ईयर का होगा, ठीक है। और, और उससे भी मेन बात, आपका जो यहाँ पर नीचे एब्रीवेशन लिखा रहेगा अपियर्ड फॉर improvement exam, ठीक है। और फिर फ्रेंड्स, जो आपका जैसे आप देखेंगे आपकी जो नॉर्मल marksheet होती है उसमें यहाँ पर आपका रिजल्ट स्टेटस में पास फेल इस टाइप से मेंशन रहता है, ठीक है। आपका जो इम्प्रूवमेंट की marksheet होगी उसमें आपका कुछ भी मेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम वही स्टूडेंट देते हैं जो कि ऑलरेडी पास कर चुके होते हैं। और फिर फ्रेंड्स, जिस ईयर में अगर आप इम्प्रूवमेंट देते हैं वो ईयर यहाँ पर मेंशन हो जाता है, ठीक है। आपने मान लीजिए 2020 में पास किया है, 2021 में आप इम्प्रूवमेंट देंगे तो आपको 2021 की डेट्स यहाँ पर लिखी रहेगी, ठीक है। और फ्रेंड्स, हमारे पास एक और marksheet है, उसमें मैं बता देता हूँ बाकी जो चीज़ें थी क्रेडेंशियल वो तो सेम है, जो डिफरेंस वो है कि जो सेकंड कैंडिडेट है उसने सिर्फ दो सब्जेक्ट्स के लिए improvement exam में अप्लाई किया था, तो उसको जो marksheet मिली है उसमें सिर्फ और सिर्फ दो सब्जेक्ट के मार्क्स है, ठीक है। तो काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि अगर हम improvement exam दें एक या दो सब्जेक्ट में, जो हमारे प्रीवियस ईयर के जो मार्क्स जो सब्जेक्ट्स है वो भी उसमें प्रिंट हो जाते हैं क्या? तो फ्रेंड्स, आपके जो प्रीवियस ईयर के, अ, जो सब्जेक्ट्स है वो प्रिंट नहीं होंगे। आप जिस ईयर में improvement exam देंगे, अ, जो जिस सब जितने सब्जेक्ट्स में देंगे सिर्फ उतने ही सब्जेक्ट आपको इम्प्रूवमेंट की marksheet में मिलेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं बता रहा था कि अगर आप सिर्फ एक या दो सब्जेक्ट में देते हैं तो इसका एक छोटा सा डीमेरिट ये हो जाएगा कि आपको दोनों marksheet कैरी करनी पड़ेगी अपने साथ। जैसे आप जो नॉर्मल जो marksheet होगी वो और जिस marksheet जितने सब्जेक्ट का आपने इम्प्रूवमेंट दिया है वो, अगर आप कहीं एडमिशन में जाते हैं या कहीं जॉब में जाते हैं तो वहाँ पर आपको जो, अ, मतलब marksheet जब शो करेंगे तो आप कहेंगे मैंने इम्प्रूवमेंट दिया था, तो ये अलग marksheet मतलब इसमें इन, इन सब्जेक्ट के मार्क्स है एंड जो दूसरे सब्जेक्ट के मार्क्स है वो उस दूसरी marksheet में है। तो ये इसका थोड़ा सा छोटा सा डीमेरिट है और वैसे मतलब इसको कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ता है।
तो आप बस अपने आपके ऊपर अगर आप एक सब्जेक्ट में देना चाहें, दो सब्जेक्ट में देना चाहें या सारे में देना चाहें, वो आप टोटली आपके ऊपर निर्भर करता है। और अब मैं आपको बताने वाला था कि आपकी marksheet कब तक आपके घर पे पहुंचती है और उसका क्या प्रोसेस है, फुल प्रोसेस मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स जो कि मतलब अब जो मैं बताने वाला हूँ वो जैसे दिल्ली स्टूडेंट्स के लिए अलग रूल लागू होता है और जो आउटसाइड दिल्ली उनके लिए अलग, ठीक है। तो पहले मैं उन स्टूडेंट्स के बता देता हूँ जो कि जिनका एड्रेस अदर देन दिल्ली है, जिनने जैसे आप इम्प्रूवमेंट के लिए अप्लाई करेंगे भी फॉर्म्स आने वाले हैं, तो उस फॉर्म में अगर आपका एड्रेस अदर देन दिल्ली है, दिल्ली से आउटसाइड दिल्ली, तो उस केस में जो आपकी marksheet है वो आपको जैसे कि यहाँ लिख रखा है original marksheet certificate will be sent to the concerned regional office of the to the residential address given by the applicant in the application form by speed post. जो आप अपना वो सॉरी एड्रेस देंगे उस एड्रेस पे आपको स्पीड पोस्ट कर दिया जाएगा cbse के रीजनल ऑफिस की तरफ से, ठीक है। तो आउटसाइड दिल्ली वाले स्टूडेंट्स के लिए तो कोई भी चिंता की बात नहीं है, उनके घर पे marksheet पहुंच जाएगी। और जो दिल्ली वाले स्टूडेंट्स हैं, देखिए लिख रखा है for candidates who have given their address of Delhi, तो उनकी जो marksheet होगी, marksheet will be sent by the regional office Delhi to the examination centre where the candidate had appeared for the examination. Candidate can collect the marksheet from the examination center on production of original admit card. देखिए फ्रेंड्स, आपको ओरिजिनल एडमिट कार्ड जो है आपका उसको संभाल के रखना है, और जो आपकी marksheet है वो cbse के रीजनल ऑफिस की तरफ से जहाँ पर आपका एग्ज़ाम सेंटर पड़ा था, जहाँ पर आप एग्ज़ाम देने गए थे बोर्ड का, वहाँ पर वो पहुँचा दी जाएगी और आपको वहाँ से कलेक्ट करना है आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड को दिखा के, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये तो marksheet आप कैसे कलेक्ट करें इसके बारे में मैंने बता दिया। अब मैं आपको बताता हूँ रिजल्ट कब आता है। तो रिजल्ट जो इम्प्रूवमेंट कैंडिडेट्स और नॉर्मल कैंडिडेट्स का सेम टाइम में आएगा। और फिर अगली मेन बात, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि जो आपकी ओरिजिनल जो marksheet रहती है अगर आप इम्प्रूवमेंट देते हैं तो वो वापस cbse में सबमिट तो नहीं करनी पड़ती। तो देखिए यहाँ लिख रखा है original marksheet and certificate of previous year examination is not to be surrendered. Not मतलब कि आपको दोनों marksheet रखने का अधिकार है, ठीक है, आप दोनों marksheet अपने साथ रख सकते हैं। And the marksheet of examination will be issued to all candidates who will appear for the examination in the month of February, March, April immediately after the declaration of result. जैसे मतलब जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा विथ इन उसके पंद्रह से बीस दिन के बाद से जो आपकी marksheet है वो डिस्पैच होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये तो कुछ मेजर इन्फॉर्मेशन marksheet से रिलेटेड थी, वो मैंने आपको कम्युनिकेट कर दी है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि स्टूडेंट्स के कुछ डाउट थे जो कि मेरी प्रीवियस वीडियोस में आस्क करे गए थे, तो उनके मैं अभी इस वीडियो में अभी रिप्लाई करने वाला हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं इस वीडियो के नीचे, और आपका जो भी मतलब डाउट होगा उसको मैं कवर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि ये पूछते हैं मनन सिन्हा जी कि अगर डेट दोनों एग्ज़ाम की क्लैश कर जाती है तो। तो फ्रेंड्स ये शायद अभी कॉलेज में होंगे तो ये सोच रहे हैं अगर कॉलेज एग्ज़ाम और जो cbse का improvement exam है उसकी डेट क्लैश कर जाती है तो। तो फ्रेंड्स इसका मैं आंसर देता हूँ कि जो जनरली improvement exam वो कैंडिडेट्स देते हैं जो मतलब या तो कॉलेज में एडमिशन से थोड़े बहुत मार्क्स कम रह जाते हैं या फिर उनको मतलब कोई दूसरी मतलब जिस कॉलेज में एडमिशन चाहिए होता है उसमें अगर मिल नहीं पाता तो उस केस में improvement exam देते हैं। अगर आपको कॉलेज मिल चुका है तो वो आप दे भी सकते हैं, वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट आप एक बार improvement exam देने से पहले सोचिए क्या मैं मेरे को देना ज़रूरी है या फिर नहीं, ठीक है। फिर तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि अगर मैं तीन सब्जेक्ट में improvement exam देना चाहूँ तो क्या मेरे को ड्रॉप करना पड़ेगा या फिर इलेवेंथ क्लास के साथ साथ मैं दे सकता हूँ। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है कि आप दे सकते हैं इलेवेंथ के साथ साथ। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो इसमें यहाँ पूछा है कि जिसने 2019 में पास किया है तो वो 2021 के लिए एलिजिबल है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप एलिजिबल हैं। अगर आपने 2020 में इम्प्रूवमेंट नहीं दिया है तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। फिर है इस बार के फॉर्म्स तो आएंगे ना ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। जी हाँ फ्रेंड्स, फॉर्म तो ज़रूर आएंगे क्योंकि इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम जो आपका नेक्स्ट ईयर होता है उससे कोई रिलेशन नहीं है। आपका जो अगले साल बोर्ड एग्ज़ाम तो होगा ही, तो यानी इम्प्रूवमेंट भी होगा ही, ठीक है। इसलिए इसका आंसर है कि आएंगे ज़रूर। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं। तो इनने पूछा है मयंक सिंह जी ने कि how many times will we will give improvement exam. तो आपको सिर्फ एक ही मौका मिलता है improvement exam देने का। तो आप फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन कवर करते हैं। तो इनमें इसमें पूछा गया है कि जो सिलेबस है वो आपका जो अभी जैसे 2020 में रिवाइज सिलेबस चेंज मतलब सिलेबस जो चेंज हो गया वो आएगा या फिर जो आपका प्रीवियस ईयर का था। तो फ्रेंड्स जो आपका चेंज हो गया वो आएगा क्योंकि जो cbse का गाइडलाइंस है कि जो आपका फ्रेश ईयर का जो सिलेबस रहता है वही रहता है आपका improvement exam का भी सिलेबस। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो फ्रेंड्स कुणाल जी ने पूछा है कि improvement exam का ड्रेस ड्रेस कोड क्या होता है। तो ड्रेस कोड आपका मतलब आप फ्री होते हैं कि कोई सी भी आप ड्रेस पहन के जा सकते हैं जो आपको कन्वीनियंट है। तो अगला क्वेश्चन ये है कि can other state boards give CBSE improvement. तो cbse improvement कैसे देंगे, मतलब अगले जो अदर बोर्ड है वो उनका भी improvement exam होता होगा तो वो उनके बोर्ड की जो वेबसाइट है उस पर पता चल जाएगा। तो cbse का तो होता है, इतना तो कंफर्म है, बाकी BOARDS का भी मैं श्योर नहीं हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं अब कि सर पांचों सब्जेक्ट में नहीं भर सकते। आप भर सकते हो, आप सारे सब्जेक्ट में भर सकते हो, एक सब्जेक्ट में भर सकते हो, आप मतलब जितने सब्जेक्ट में आप चाहते हो उतने में भर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपके साथ शेयर करे हैं। अगर आपका फिर भी कुछ डाउट रह जाता है तो नीचे कमेंट्स में आप ज़रूर पूछें। और फ्रेंड्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन में एक वीडियो के लिंक दे दूंगा जिसमें मैंने improvement exam के सारे जितने भी स्टूडेंट्स के मतलब डाउट्स रहते हैं या फिर जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है वो सारी उस वीडियो में शेयर करिए। Detailed video on improvement title है उसका। अगर आप आप इंटरेस्टेड है तो आप ज़रूर उसमें वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना एंड आपका कुछ डाउट रहता है तो नीचे पूछ लें। तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए take care and bye bye.